अगर आप वजन कम करने के लिए एक फिक्स्ड रूटीन फॉलो कर रहे हैं, आप 6000 10,000 स्टेप्स वॉक करते हैं, 1 kilometre, 2 kilometre, 3 kilometre daily walk करते हैं, एक पर्टिकुलर फिक्स्ड डाइट लेते हैं जिसमें आपने कैलोरी रिस्ट्रिक्शंस रखा है, तो याद रखिए एक फिक्स्ड रूटीन से आपकी जो फिजीक है वो चेंज नहीं होगी। आपकी फिजीक इनिशियली चेंज होके फिक्स हो जाएगी। अगर आपको अपनी फिजीक को चेंज करना है, अगर आपको मस्कुलर बॉडी चाहिए, अगर आपको थिन बॉडी चाहिए, अगर आपको पतले होना है, बेसिकली अगर आपको अपनी बॉडी में ऐसे प्रोग्रेसिव चेंजेस चाहिए, प्रोग्रेसिव का मतलब है कि हर हफ्ते हर महीने आपके मसल्स बढ़े, आपके हिप्स पतले हों, आपके पैर पतले हों, आपके कमर पतली हो, आपके बट्स पतले हो, जो भी मोटा है मोटापा कम होते जाए। अगर आपको प्रोग्रेसिव चेंजेस चाहिए तो आपको अपनी लाइफ को, अपने एक्सरसाइज और अपने डाइट में प्रोग्रेसिव चेंजेस लाने पड़ेंगे। अगर आप फिक्स्ड रूटीन फॉलो कर रहे हैं, fixed routine is better than nothing obviously. अगर आप एक फिक्स्ड रूटीन नहीं फॉलो कर रहे तो आप उल्टा मोटे होते जाएंगे, पता भी नहीं चलेगा कि कब 5 किलो वजन बढ़ गया, कब 6 किलो वजन बढ़ गया, दिवाली आई एकदम मोटे हो गए। अगर आपका फिक्स्ड रूटीन नहीं है then it is bad. अगर आपका फिक्स्ड रूटीन है it is also bad because it's not going to change you, right? It is not going to change you, right, after a while. एक टाइम के बाद जरूर चेंज होगा। जो भी आपने फिक्स करा, मान लीजिए आप दिन भर में आप 6 रोटी खाते थे, आपने फिक्स कर दिया कि अब आज से मैं 4 रोटी खाऊंगा या 3 ही खाऊंगा, दो, एक सुबह एक शाम एक दोपहर में, 3 रोटी खाऊंगा। तो इस एक चेंज पे आपके बॉडी में कुछ मसल लॉस होगा, कुछ fat loss होगा, ज़्यादा fat loss होगा, आप पतले होंगे। और एक टाइम के बाद, मे बी आफ्टर 1 2 3 हफ्ते के बाद, 4 हफ्ते के बाद आपकी बॉडी जो है उस, उस पर्टिकुलर डाइट को, उस पर्टिकुलर एक्सरसाइज लेवल को अडेप्ट कर लेगी। उसमें क्या हो जाएगा, उसमें उसका एक न्यू नॉर्मल आ जाएगा, होम्योस्टेसिस आ जाएगा कि अब इतने लेवल की एक्सरसाइज करने की मेरी मसल्स में एनर्जी लेवल आते रहना चाहिए, उतना उतना ग्लाइकोजन होना चाहिए, उतना, उतना बॉडी के अंदर एनर्जी रहेगा, साथ में हमारे स्टोरेज को बचा के रखना है। The body wants to save your fats. आपके शरीर में चर्बी होती है, आपके शरीर को अच्छा लगता है।
तो आपके शरीर को चैलेंज करते रहोगे तो आपका शरीर उसको यूज करेगा, अडेप्ट करने के लिए यूज करेगा, वरना नहीं यूज करेगा। अगर आप 6000 स्टेप्स करते हो तो आप 7000 पे जाओ, फिर आप 8000 पे जाओ, फिर आप 10000 पे जाओ। आप 10000 को अगर जितने भी घंटे में करते हो, एक घंटे में करते हो, तो उसमें से 5 मिनट्स जल्दी करने की कोशिश करो, 10 मिनट जल्दी करने की कोशिश करो, 20 मिनट जल्दी करने की कोशिश करो। स्लोली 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 चैलेंज बढ़ाओ, बॉडी को चैलेंज को बढ़ाओगे तभी बॉडी में प्रोग्रेसिव चेंज आएगा। अगर आपने एक्सरसाइज के चैलेंज को बढ़ाया, ये बहुत आसान से लोग करते हैं, बॉडी बिल्डिंग में जाते हैं, पहले मैं 10 किलो उठाता था, अब मैं 20 किलो उठाता हूँ, अब मैं 15 उठा लेता हूँ। बेंच प्रेस में मैं पहले 50 किलो उठाता था, अब मैं 70 किलो उठा लेता हूँ, मेरा पावर बढ़ गया है। Good, your body will need more energy. Now there is a key thing here, क्या चाहते हो? मसल बड़ी करनी है, fat loss करना है, बहुत सिंपल सा फंडा है। ऐसे में your body needs more power, more energy, muscle ज्यादा बड़ी करनी है, ज्यादा खाओ, ज्यादा खाओ, बड़े होते जाओ, मसल बड़ी होगी, राइट। You need more. अब इस बैलेंस में बहुत बड़ा खेल है, अगर जितनी मसल को एनर्जी चाहिए उतना ही एनर्जी खाओगे तो ना मोटे होगे ना पतले होगे, उससे ज्यादा खाओगे मोटे होते जाओगे, उससे कम खाओगे पतले होते जाओगे। तो ये बैलेंस हर एक में अलग है, इसका कोई फिक्स्ड अमाउंट नहीं है, फिक्स नंबर नहीं है कि सर ये नंबर निकाल के दे दो कि मेरे को कितना खाना चाहिए, मेरे को कितना, ये पक्का नहीं है। Everybody will have a different balance. So you start with something, you start with something and see after maybe एक दो हफ्ते, तीन हफ्ते, चार हफ्ते, look at your body measurements, क्या हो रहा है आपके साथ। शीशे में देखो, पतले हो रहे हो, मसल बड़ी हो रही है, यू आर गोइंग गुड. अगर मसल भी बड़ी हो रही है, मोटे भी हो रहे हो, थोड़ा सा कार्ब्स कम कर सकते हो या फिर सेम रख सकते हो, because every time your muscle, you gaining muscle, your body energy requirement is increasing, right. और उस समय एक लेवल के बाद अगर आपने अपनी डाइट नहीं बढ़ाई तो आप पतले होते जाओगे। If you are understanding what I am saying. So खेल है डाइट और एक्सरसाइज के बैलेंस का, ये तराजू वाला खेल है। डाइट वाले पलड़े में और एक्सरसाइज वाले पलड़े में बैलेंस होना चाहिए। अगर एक्सरसाइज वाले पलड़े में कुछ नहीं है, जीरो एक्सरसाइज है, तो डाइट वाले पल्ले में भी बहुत ही कम खाना होना चाहिए। फिर उसमें फर फे पाव फे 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 पौधे पेड़ पौधे होने चाहिए, हल्के फुल्के, भारी भक्कम आटे की रोटी नहीं होनी चाहिए। अगर इसमें एक्सरसाइज में भार है तब इसमें भार रखो, समझे? ये बैलेंस कोई सीख गया तराजू का, तब आप वजन भी कम कर लोगे, बॉडी बना लोगे, फिजिक बना लोगे, सब कर लोगे। Alright, that's it, share it.